मालपुआ की रेसिपी आज हमारी रसोई में बन रही है। परफेक्ट मेजरमेंट और टिप्स के साथ मैं ये मालपुआ की रेसिपी बनाकर दिखाऊँगी। इसे मैं चावल के आटा से बना रही हूँ और वो भी चावल के आटा में घर में बनाकर ये रेसिपी बनाऊँगी। सबसे पहले मैंने 200 ग्राम चावल लिया था जो हम डेली खाते हैं, वही चावल को मैंने चार से पाँच घंटे के लिए भिगा के रखा था और फिर उसका पानी छान कर मैं मिक्सी में इसका पाउडर बना रही हूँ। पाउडर हमें ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है क्योंकि हम मालपुआ में इसको यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा जो पाउडर है वो बन चुका है। मैंने मिक्सी में थोड़ा थोड़ा करके ये चावल को पीस लिया है। आप चाहे तो रेडीमेड चावल का आटा दुकान से ख़रीद कर भी ला सकते हैं। आसानी से हर किराना शॉप में इसका पैकेट मिल जाता है। तो इस तरीके से आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। 200 ग्राम चावल का आटा एक बाउल में ले रही हूँ और इसमें मैं मिला रही हूँ मैदा। मैदा इसमें 50 ग्राम डाल रही हूँ। 200 ग्राम चावल का आटा 50 ग्राम मैदा और गुड़। गुड़ मैंने 200 ग्राम लिया है। आप लोग कितना मीठा खाते हैं, कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसमें गुड़ की जगह आप चीनी भी डाल सकते हैं। तो गुड़ जो है हमारा थोड़ा सा में गीला है, इसीलिए मैंने इसको लिक्विड नहीं बनाया है, नहीं तो आप चाहे तो पानी से लिक्विड कर सकते हैं। अब मैं इसमें दूध मिला रही हूँ। दूध मैंने यहाँ पर 200 सौ लिया है। 200 ml दूध के साथ गुड़ और चावल को मैं अच्छा से हाथों से मिलाऊँगी। मालपुआ जब बनाएँगे तो सबसे पहले हमें जो मिक्सचर है इसे बहुत अच्छे से मिलाना है गुड़ के साथ में। और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाना है। तो मैं किस तरह से बना रही हूँ आप देखिए। और बहुत अच्छा से इसको फेंटना है। इस बैटर को हमें बहुत अच्छा से तीन चार मिनट तक अच्छी तरीके से फेंट लेना है। और फिर मैंने इसे ढक के कुछ देर के लिए रख दिया था। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कार्डमम पाउडर, इलायची पाउडर आधा चम्मच और सौंफ सौंफ एक चम्मच। स्वाद अनुसार नहीं, थोड़ा सा चुटकी भर नमक हमें इसमें डालना है, इससे स्वाद अच्छा आता है। और फिर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इसे रेस्ट करने के लिए रखना है पंद्रह मिनट के लिए। उसके बाद बैटर हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए, पंद्रह मिनट तक मैंने रेस्ट के लिए रखा था। और पंद्रह मिनट के बाद थोड़ा सा फूल जाता है और फिर हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्ट बन चुका है मालपुआ बनाने के लिए। अब मैं तेल जो है गरम करने वाली हूँ।
इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, ऐसी होनी चाहिए। यहाँ पर तेल जो है हल्का गर्म करना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। हल्का गर्म पे हम एक एक करची करके बैटर को डालेंगे तेल में। देखिए मैं कैसे डाल रही हूँ। यहाँ पर एक टिप्स टिप्स है, बिल्कुल हल्का हाथों से हमें इस बैटर को डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं। आपका करची कितना बड़ा है उसी हिसाब से हमें डालना होगा। और बिल्कुल धीरे से उसके बाद हम नीचे जो मालपुआ उसको टच नहीं करेंगे, तेल को हम इसी तरीके से करची से हिलाएँगे ताकि ऊपर जो है बबल्स ना आ सके। अब देखिए फूल कर ऊपर की तरफ आ जाएगा। जैसे ही फूल के मालपुआ ऊपर की तरफ आएगा तब हम इसको धीरे से पलट लेंगे और हमें इसे दो से तीन मिनट तक धीमे आंच में ही फ्राई करना है ताकि अंदर से भी पक जाए, कच्चा ना रहे। दोनों साइड से डार्क ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। पलट पलट के हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मेजरमेंट जो है, गुड़ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, गुड़ या चीनी जो भी हो, मीठा कितना ज़्यादा कम ज़्यादा खाते हैं उसी हिसाब से। देखिए अब मैं जो तेल इसमें एक्स्ट्रा तेल रहता है उसको मैं छान लूँगी। इसके लिए मैंने बड़ा एक छाननी ले लिया है, उसमें मैंने रख के ऐसे प्रेस करूँगी तो जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। अब हम इसे दूसरी जगह पे रख देंगे। एक और मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी। देखिए कितना अच्छा परफेक्ट मालपुआ बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। एक और मैं बना के दिखा रही हूँ। बिल्कुल हल्का हाथों से डालेंगे और गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो में रखेंगे। जब हम डालेंगे तब फ्लेम होगा लो में, बाद में हम फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ाएंगे ताकि अच्छी तरीके से सिक जाए। और हम मीडियम फ्लेम में अभी इसको दोनों साइड से सेक लेंगे। तीन से चार मिनट तक एक मालपुआ बनने में लगेगा। और एक बात है कि इसमें दो तीन एक साथ में बिल्कुल नहीं डालना है, एक मालपुआ डालना है और पेशेंस रख के थोड़ा सा बनाना है। पेशेंस रख के हम थोड़ा बनाएंगे तो खाने में बहुत अच्छा लगेगा। बताती हूँ, इसमें जो मैंने दूध डाला था, आप दूध की जगह पानी भी डाल सकते हैं, गुड़ की जगह चीनी भी डाल सकते हैं, चावल के आटा के बदले में मैदा डाल सकते हैं। लेकिन अगर हम चावल के आटा, गुड़ और दूध से मिलाकर मालपुआ बनाएंगे तो इसकी बात, इसकी जो टेस्ट होगा ना वो बिल्कुल लाजवाब रहेगा। एक बार इस तरीके से बनाकर मालपुआ खाकर ज़रूर देखिए। अगर इसे हम बनाकर रात को रख देते हैं और सुबह इसे खाते हैं तो इसका जो टेस्ट होता है वो डबल हो जाता है। तो मैंने देखिए किस तरीके से एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसको मैंने अच्छी तरीके से साइड में एक कटोरी में छान लिया है और हमारा मालपुआ बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो कैसा लगा आप लोगों को ये रेसिपी? अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं।
अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.